पहले तो विश्वासी नहीं हुआ कि अब 720 आ गए हैं। पता था पहले से क्योंकि आंसकी से मैच किया था पर फिर भी रिजल्ट आने के बाद लगा कि अई क्या हो गया। जासे लोगों में जादा उसा रहा। कल देर रात तक बच्चे अपना रिजल्ट चेक करते रहें। आमामला यह हुआ था कि सर्वर भी डाउन हो गया था काफी देर तक बच्चों में उसा बना रहा। और बात करें टॉपर्स की तो उतर प्रदेश की राजधानी लखनो के जो टॉपर हैं जिरोंने 720 में से 720 अंक हासिल किये हैं और लखनो समेत उतर प्रदेश का नाम रोशन किया है। उनका नाम है आरन्यादो जो अपनी मां के साथ इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। आईए पहले उनसे जानते हैं कि उनकी अब तक की जरनी कैसी रही और कैसे क करते थे वो पढ़ाई आपका बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैंने आकाश चॉइन किया क्योंकि मुझे प्रॉपर माटीरियल्स चाहिए थे मॉड्यूल्स चाहिए थे उसके बाद फिर फोकस्ट रहे कि स्टडी किया कंसिस्टेंसी बनाया रखा कभी कोई बैकलॉग न किस तरह की सवाल पूछे गया थे किस टॉपिक से जादा सवाल थे मेरे सबसे इस बार डिलीशन होने की वज़र से केमिस्ट्री में और फिजिकल से जादा सवाल आए और बस इस बार लेवल हलका सा रहा होगा टफ लेकिन ओवरॉल पेपर बहुत टफ नहीं आया था लेकि कुछ सवालों में आपको लगा कि टफ हैं कुछ सवाल कुछ टफ थे जो अन्त में मुझे जाके इंसॉल्व हुए अच्छा बात करें आपकी फैमिली बैग्राउंड की तो आप पहले शक्स हैं जो डॉक्टर बनने जाए हैं हाँ मैं अपने फैमिली में पहला हूँ जो ड अपने यह उमीद की थी कि 720 में से इतना हाई मतलब आप कर ले जाएंगे टॉपर बन जाएंगे ने मुझे इतना उमीद था कि 700 प्लस आ जाएंगे क्योंकि पेपर अच्छा गया था पर 720 की उमीद नहीं थी पर मैंच करने पर प्रोविजनल आंसर की से जानने के बाद फि फिर भी रिजल्ट आने के बाद लगा कि आई क्या हो गया लेकिन फिर थे दिरे वो रिलाइज वो कि हाँ जाना चाहूंगा क्योंकि इसमें मुझे काफी इंट्रेस्ट है ब्रेन की अनाटमी और आगे चल क्योंकि इसमें लोगों का भी इभी इसमें फसलिटीज आगे और बढ़ाई जा सकती है इसमें भी जाग रुकता थोड़ी कम है इसमें आगे बढ़ाने के लिए तो जो बच्चे सफल नहीं हो सके लंबे वक्त से तयारी कर रहे हैं उनके बारे में कुछ कहना चाहें कि उन्हें बस यह हिम्मत रखनी होगी कि लाइफ यही खत्म नहीं होती और भी बहुत सारे रास्ते हैं चाहें आप इसमें वापस लगें या और भी बहुत सारे जगें हैं जा अपर्चनिटीज मिल सकती हैं बस तलाशना होगा उन्हें तो अब रिजल्ट आने के बाद पहला काम क्या होगा आपका? अब इसके बाद यही है कि आगे अब इसको बरकरार रखना है और आगे जाने के बाद वहाँ भी अच्छे से पढ़ना है और आगे और सफल डॉक्टर बनना है अब बनने जा रहा है डॉक्टर और मरीजो की सेवा करेगा देश की सेवा करेगा क्या कहने चाहिए? बस सेवा करें आगे बढ़ते रहें तो आपने जब रिजल्ट देखा तो किस तरह से भावुक हुई थी या क्या रहाता रियाक्शन? कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि हम क्या करें विश्वास नहीं हो रहा था विश्वास नहीं हो था लेकिन बहुत खुशी थी बहुत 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 खुशी थी तो आपके घर का पहला डॉक्टर बने जा रहा है? जी, बल्कुल पहला डॉक्टर मेरा बच्चा बनेगा पुरा सपोर्ट किया, हमैसे उनको आगे बढ़ने के मिसे सला दी कि आप आगे बढ़ते रहो बच्चा, तैयारी करते रहो किस तरह से खाने पीने का ख्याल लगती थी जी जी बिल्कुल जो उनको पसंद था उनको बनाते थे टाइम से देते थे प्याइट का बढ़ा थिया लगता है जी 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 तो आप काफी खुश है बिल्कुल बहुत हुश है तो आप क्योंकि माहें तो जो बच्चे इस बार सफल नहीं हो सके उनके लिए कुछ कहना चाहेंगी कि वो निराश होंगे तो बिल्कुल नहीं निराश हो यह मेहनत करते आगे बढ़ते रहें, अपने पूरा फोकस करें अपने सपनों पर, आप लो बेसिकली ब्लॉंग कहां से करते हैं, हम गाजीपूर से करते हैं, जी जी, हाँ जी, कितने सा से तियारी करा था रहें, बस अभी ये दूसरा साल था इनका, टुवल्ट के बाद, जी, बाब तो ये आरियन यादो थे, तो अभी आपको आयूश से भी मिलाते हैं, उन्होंने भी टॉप किया है, और काफी अच्छी तरीके से उनकी भी चर्चा हो रही है, इस्वत लखनों समित पूरे उत्तरपरदेश में, तब तक लिए जुड़ें मेरे साथ